विपक्षी गठबंधन ने लोकसभा चुनाव से पहले हुए उपचुनाव में समीकरण टेस्ट करने का मौका गंवा दिया था। अब पांच राज्यों के चुनाव में भी गठबंधन की गाड़ी उसी ट्रैक पर नजर आ रही है। क्या सियासी टीम इंडिया न उपचुनाव न विधानसभा चुनाव बिना प्रैक्टिस मैच खेले सीधे 2024 के वर्ल्ड कप में उतरेगी? इस एक्सप्लेनर में तमाम अहम पहलुओं पर बात करेंगे। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ समेत पांच राज्यों के चुनावी विपक्षी Indian National Developmental Inclusive Alliance के लिए लोकसभा चुनाव से पहले लिटमस टेस्ट की तरह माने जा रहे हैं। करीब करीब सभी चुनावी राज्यों में कांग्रेस मुख्य दल है। उत्तर प्रदेश और बिहार से इतर मजबूत है, लेकिन इन मध्य प्रदेश और राजस्थान जैसे राज्यों में समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय लोकदल जैसी पार्टियां भी मौजूद मौजूदगी दर्ज कराती रही हैं। आम आदमी पार्टी को भी नहीं भूलना चाहिए। कांग्रेस और सपा के बीच मध्य प्रदेश में गठबंधन के लिए बात भी चल रही थी, जो अब फेल हो चुकी है। ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि क्या सियासी टीम इंडिया, ये जो अलायंस है विपक्षी एकजुटता का, किसी प्रैक्टिस मैच के बिना ही अपने मैच में उतर जाएगी? ऐसा इसलिए भी है क्योंकि हाल ही में उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पश्चिम बंगाल और केरल की कुछ सीटों के लिए हुए उपचुनाव में भी कई जगह इंडिया गठबंधन के घटक दल एक दूसरे के सामने ही ताल ठोकते नजर आए थे। उत्तर प्रदेश के मऊ जिले की घोसी सीट हटा दें तो कहीं भी विपक्षी एकजुटता नजर नहीं आई। घोसी में कांग्रेस के साथ ही आम आदमी पार्टी, लेफ्ट के दल और अन्य छोटी बड़ी विपक्षी पार्टियों के नेताओं, कार्यकर्ताओं ने एकजुट होकर सपा का समर्थन किया था। लेकिन पड़ोसी उत्तराखंड की बागेश्वर सीट पर ही सपा ने कांग्रेस के खिलाफ उम्मीदवार उतार दिया था। कांग्रेस ने बागेश्वर की हार के बाद सपा के इस कदम पर नाराजगी भी जताई थी। यूपी कांग्रेस के अध्यक्ष अजय राय ने तो यहां तक कह दिया था कि हमने घोसी में बड़ा दिल दिखाया, लेकिन सपा ने नहीं दिखाया। अब मध्य प्रदेश में सपा कांग्रेस गठबंधन की कवायदों पर ब्रेक की खबरों के बीच अखिलेश यादव ने साफ कह दिया कि मध्य प्रदेश में नहीं हुआ तो भविष्य में भी प्रदेश स्तर पर गठबंधन नहीं होगा। सपा प्रवक्ता सुनील साजन ने कहा कि कांग्रेस का मन छोटा है। पश्चिमी यूपी में अच्छा प्रभाव रखने वाली राष्ट्रीय लोकदल भी इसे लेकर मुखर हो गई है। आरएलडी की चर्चा इसलिए क्योंकि ये पार्टी भी इंडिया गठबंधन का हिस्सा है और राजस्थान में कांग्रेस के साथ इस पार्टी का भी गठबंधन है। सपा के कांग्रेस के साथ एक गठबंधन में आने के पीछे नीतीश कुमार की पहल ही नहीं, आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी की पर्दे के पीछे की भूमिका भी चर्चा में रही है। आरएलडी प्रवक्ता भूपेंद्र चौधरी ने इसे लेकर कहा है कि मध्य प्रदेश की बीजावर सीट पर सपा का विधायक है, कांग्रेस ने वहां उम्मीद उम्मीदवार उतार दिया है। आरएलडी का यह बयान राजस्थान के लिहाज से भी महत्वपूर्ण है। आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी ने हाल ही में राजस्थान में अधिक सीटों की डिमांड करते हुए कहा था कि पिछली बार दो सीटों पर गठबंधन हुआ था, लेकिन ऐसी सीटें जहां कांग्रेस हार गई थी गठबंधन के साथ वहां हम जीत सकते हैं। भूपेंद्र चौधरी ने आगे कहा कि कहा ये उन, उनका कहना है कि राष्ट्रीय पार्टियां हिस्सा नहीं देंगी तो क्या क्षेत्रीय पार्टियां अपना वजूद खो दें? कांग्रेस बड़ा दल है, सीटें देकर बड़ा दल दिखाना चाहिए, लेकिन नहीं, कुर्बानी की बारी आए तो ये छोटी पार्टियां करें। ये रवैया गठबंधन के लिए ठीक नहीं है। ये कुर्बानी ही इंडिया गठबंधन के गठन के बाद से भविष्य को लेकर संशय की सबसे बड़ी वजह रहा है। दरअसल पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने गठबंधन की कवायद जब शुरू की थी तभी एक फॉर्मूला दिया था। उन्होंने कहा था कि जो दल जहां मजबूत है वो वहां लड़े। कांग्रेस के साथ ही तमाम पार्टियों में इसे लेकर अंदर खाने विरोध शुरू हो गया था, लेकिन उपचुनाव में भी यही फॉर्मूला अमल में आता नजर आया था। उत्तर प्रदेश में सपा मजबूत है तो वहां कांग्रेस और अन्य दलों ने कुर्बानी दी, उसके उम्मीदवारों का समर्थन किया और नतीजा जीत के रूप में मिला। पश्चिम बंगाल की धूपगुड़ी सीट पर ममता बनर्जी की पार्टी ने उम्मीदवार उतारा तो कांग्रेस और लेफ्ट ने भी साझा उम्मीदवार उतार दिया। कांग्रेस लेफ्ट को हार मिली। उत्तराखंड के बागेश्वर में सपा ने कैंडिडेट उतार दिया और कांग्रेस हार गई। केरल में लेफ्ट और कांग्रेस के बीच ही आमने सामने का मुकाबला हो गया। घोसी सीट हटा दें तो विपक्षी गठबंधन उपचुनाव में समीकरण टेस्ट करने का मौका गंवा बैठा। अब मध्य प्रदेश राजस्थान के चुनाव में कांग्रेस के पास मौका था कि जिस जिसे बड़ा दिल कह रहे हैं सपा, वो सपा को घेरती रही है, जिस सपा को खुद बड़ा दिल दिखाकर एक उदाहरण सेट करती, लेकिन पार्टी उन राज्यों में जहां मजबूत स्थिति में है वहां वो भी जो जहां मजबूत वाले ममता बनर्जी के फॉर्मूले पर ही बढ़ती दिख रही है, जिसे इंडिया गठबंधन के लिए शुभ संकेत नहीं कहा जा सकता है। कुल मिलाकर यहाँ पर बहुत ज़्यादा सीटें नहीं जाती, लेकिन ये समीकरण समझने जैसा इसलिए है क्योंकि मध्य प्रदेश, राजस्थान ऐसे राज्य हैं जहाँ पर पिछले जो नतीजे रहे हैं उनमें जैसे कम अंतर, खासतौर पर मध्य प्रदेश को आप देखें तो जिस तरह का पिछला नतीजा रहा था, ये मैं बात कर रहा हूं तब जबकि कमलनाथ ने सरकार बना ली थी, लेकिन उस समय पर ये इक्का दुक्का विधायक या दो चार सीटें भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाती हैं। तो मध्य प्रदेश में इस लिहाज से भी बात चल रही है। फिर अगर सीटों में साझा करते हैं तो सरकार में भी साझेदारी साफ-साफ हो जाती है। मंत्री पद ही सीधे देना पड़ता है, बेशक आप दो तीन सीटों पर ही समीकरण बैठाएं, लेकिन फिर आपको कोई ना कोई मंत्री बैठाना पड़ेगा एक पार्टी से। और ये समीकरण इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि मैं कई बार कई एक्सप्लेनर में ये बात आपको बता चुका हूं कि लोकसभा चुनाव एकदम अलग हैं, विधानसभा चुनाव एकदम अलग हैं। लोकसभा चुनाव में एक ही फॉर्मूला है कि ज्वाइंट करके 250 से 300 प्रत्याशी उतारने हैं अलायंस को। विपक्ष का यही एकमात्र मकसद दिखाई पड़ता है। अगर क्षेत्रीय राजनीति की बात करें तो कितने भी समीकरण बना लें, क्या ममता बनर्जी और कांग्रेस कभी पश्चिम बंगाल में एक हो, हो सकते हैं? क्या आम आदमी पार्टी और कांग्रेस कभी भी दिल्ली और पंजाब में एक हो सकते हैं? क्या लेफ्ट और कांग्रेस कभी भी केरल में एक हो सकते हैं? जवाब आता है नहीं। तब तक तो बिल्कुल नहीं जब तक कि इनका सीधा मुकाबला चल चल रहा है, आपस में ही मुकाबला है, वहां बीजेपी नहीं है। तो ये इन राज्यों, या जैसे पश्चिम बंगाल है, पश्चिम बंगाल में चतुष्कोणीय मुकाबला है, वहां वाम दल भी है, हालांकि वाम दल बहुत तेजी से नीचे गए हैं और यहां पर आप कांग्रेस, बीजेपी और तृणमूल कांग्रेस के बीच में सीधा एक मुकाबला देखते हैं। अब ये मुकाबला इतना तगड़ा है कि यहाँ तृणमूल कांग्रेस और कांग्रेस ज़्यादा आमने सामने दिखाई पड़ते हैं। हालांकि बीजेपी ने अपनी स्थिति को काफ़ी सुधारा है पश्चिम बंगाल में पिछले कुछ समय में। कुल मिलाकर यहां भी अगर आने वाले दिनों में समीकरणों को मजबूत करना है तो कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस साथ में आ तो सकते हैं, लेकिन इसके लिए दोनों को बड़ा दिल दिखाना पड़ेगा। फिर ये लिटमस टेस्ट कांग्रेस के लिए भी है, कांग्रेस को भी जज किया जा रहा है। कांग्रेस एक ऐसी पार्टी रही है जिसने बहुत लंबे समय तक अकेले राज किया, उस उस एक ऐसी पार्टी रही है जिसको पूर्ण बहुमत का आंकड़ा बहुत लंबे समय तक मिलता रहा है। बाद में यूपीए का जो एक प्रयोग किया गया था सोनिया गांधी के नेतृत्व में, वो एक महत्वपूर्ण प्रयोग आज के लिहाज से माना जा सकता है। इसीलिए इस इंडिया अलायंस को कई बार यूपीए थ्री भी कहा जाता है। हालांकि इसमें नीतीश कुमार का फैक्टर बहुत महत्वपूर्ण है, आम आदमी पार्टी या फिर ममता बनर्जी जैसे लोगों को भी एक मंच पर लाना ये बहुत महत्वपूर्ण माना जा रहा है। आने वाला समय बताएगा कि लोकसभा चुनाव में क्या रणनीति रहती है, लेकिन जब इसको सेमीफाइनल कहा जा रहा है तो निश्चित तौर पर इंडिया अलायंस कितना एकजुट है इस बात का टेस्ट भी जनता इसके जरिए करेगी। इनके लिए भी सेमीफाइनल।